देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक पद्म पुरस्कार 2021 मिल चुके हैं। और फ्रेंड्स, ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 2021 में कुल कितने पद्म पुरस्कार दिए गए? सही आंसर है ऑप्शन ए 119। 2021 में फ्रेंड्स कुल मिला के 119 लोगों को पद्म पुरस्कार मिले हैं। ये आपने याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, पद्म पुरस्कार के तीन प्रकार कौन से हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, ये तीन प्रकार हैं पद्म पुरस्कार के, ये आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। पद्म पुरस्कार भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक है। यह पुरस्कार विभिन्न क्षेत्रों जैसे कला, समाज सेवा, लोक कार्य, विज्ञान और इंजीनियरिंग, व्यापार और उद्योग, चिकित्सा, साहित्य और शिक्षा, खेलकूद, सिविल सेवा इत्यादि के संबंध में प्रदान किए जाते हैं। पद्म पुरस्कारों की घोषणा प्रतिवर्ष गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी पर की जाती है और ये भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक है, ये आपने याद रखना है। पद्म विभूषण असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया जाता है, ये आपने याद रखना है। वहीं अगर हम बात करें पद्म भूषण की, ये उच्च क्रम की विशिष्ट सेवा के लिए और पद्मश्री जो है किसी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली बार पद्म पुरस्कार कब प्रदान किए गए थे? सही आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौवन। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में फ्रेंड्स पहली बार पद्म पुरस्कार को प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2021 में कुल कितने पद्म पुरस्कार दिए गए? सही आंसर है ऑप्शन ए 119 कुल पद्म पुरस्कार दिए गए हैं 2021 में। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। 8 नवंबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पद्म पुरस्कार प्रदान किए। कुल 119 लोगों को यह पुरस्कार दिए गए हैं। 10 लोगों को पद्म भूषण, 7 को पद्म विभूषण और 102 लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। सम्मान पाने वाले कुल 119 लोगों में 29 महिलाएं और एक ट्रांसजेंडर भी शामिल हैं, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, 2021 में कितने लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 7। 2021 में फ्रेंड्स कुल मिला के 7 लोगों को पद्म विभूषण प्रदान किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, जो पद्म विभूषण है ये देश का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है और देश का पहला यानी कि देश का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान कौन सा है? वो है भारत रत्न, और दूसरा कौन सा है? पद्म विभूषण। तो फ्रेंड्स मैंने आपको यहाँ पे ये बताया है कि 2021 में कुल 7 लोगों को पद्म विभूषण दिया गया है, तो ये 7 लोगों के बारे में हम जान लेते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं शिंजो आबे की। फ्रेंड्स, शिंजो आबे जापान के पूर्व प्रधानमंत्री, जो जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं और इनको पद्म विभूषण दिया गया है। दूसरे हैं एस पी बाला सुब्रमण्यम, इनको मरणोपरांत दिया गया है और ये गायक हैं। तीसरे हैं सुदर्शन साहू, ये ओडिशा के चर्चित मूर्तिकार हैं, ये आपने याद रखना है। फिर है नरेंद्र सिंह कपानी, ये वैज्ञानिक हैं और अमेरिका में हैं, अमेरिका के हैं। उसके बाद हैं बेले मोनप्पा हेगड़े, ये कर्नाटक के प्रसिद्ध हृदय रोग विशेषज्ञ हैं। उसके बाद है मौलाना वाहिउद्दीन खान, ये भारतीय इस्लामी विद्वान हैं। उसके बाद है बीबी लाल, ये हैं पुरातत्वविद। इन सात लोगों को 2021 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 2021 में कितने लोगों को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी 10 लोगों को। 2021 में फ्रेंड्स 10 लोगों को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। मैं आपको फ्रेंड्स 2021 में जो 10 लोगों को पद्म भूषण दिया गया है उनके नाम बता देता हूँ। पहले हैं कृष्णन नायर शांत कुमारी, ठीक है, उनको कला के क्षेत्र में मिला है, केरल के हैं ये। तरुण गोगोई, इनको मरणोपरांत मिला है, पब्लिक अफेयर्स क्षेत्र में, ये असम के हैं। तीसरे हैं चंद्रशेखर कम्बरा, साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में मिला है, कर्नाटक के हैं। सुमित्रा महाजन पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में, ये मध्य प्रदेश की हैं। नृपेंद्र मिश्रा सिविल सर्विस के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के हैं। रामविलास पासवान, इनको मरणोपरांत दिया गया है, पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में बिहार के हैं। केशु भाई पटेल, इनको मरणोपरांत मिला है, पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में गुजरात के हैं। कल्बे सादिक, इनको मरणोपरांत मिला है, अध्यात्मवाद हैं उत्तर प्रदेश, अध्यात्मवाद क्षेत्र में और उत्तर प्रदेश के हैं। उसके बाद नौवें हैं रजनीकांत देवीदास, उद्योग के क्षेत्र में महाराष्ट्र के हैं। दसवें हैं तरलोचन सिंह, पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में हरियाणा के हैं। फ्रेंड्स ये दस लोगों को 2021 में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, 2021 में कितने लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी 102। 102 लोगों को फ्रेंड्स 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत का पहला सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन ए भारत रत्न। भारत रत्न जो है फ्रेंड्स ये देश का पहला सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। अगला क्वेश्चन, भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन बी padma vibhushan देश का दूसरा ना, सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन सी पद्म भूषण भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन डी padma shri भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है।
अगला क्वेश्चन, पद्म पुरस्कार में कितने रुपए की नगद धनराशि दी जा नगद राशि दी जाती है? सही आंसर है ऑप्शन डी, कोई धनराशि नहीं। मतलब फ्रेंड्स पद्म पुरस्कार में कोई भी राशि जो है ये नहीं दी जाती। अगला क्वेश्चन, पद्म पुरस्कार की घोषणा किस दिन की जाती है? सही आंसर है ऑप्शन बी, गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी के दिन पद्म पुरस्कार की घोषणा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्म पुरस्कार को कौन प्रदान करते हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी, राष्ट्रपति। भारत के जो राष्ट्रपति हैं ये पद्म पुरस्कार को प्रदान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्म पुरस्कार को किस वर्ष नहीं दिया गया था? सही आंसर है ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों, 1977 से 1980 तक और उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे, इन दो पीरियड्स में जो पद्म पुरस्कार है वो नहीं दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन, पिछले छः दशक में पर्यावरण संरक्षण के लिए काम कर रही कर्नाटक की आदिवासी महिला जिनका नाम है तुलसी गौड़ा को 2021 में कौन सा पद्म पुरस्कार मिला है? सही आंसर है ऑप्शन सी, पद्म श्री मिला है तुलसी गौड़ा को। और फ्रेंड्स आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि हमारा डेली करंट अफेयर का चैनल लॉन्च हो चुका है जिसका नाम है Current Affairs बाय रवि। यहाँ पे लिख देता हूँ Current Affairs बाय रवि। इस चैनल को फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और एक और हमारा जीके का चैनल है जिसका नाम है ट्रेंडिंग जीके बाय रवि। इन दोनों चैनल को फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अभिनेत्री कंगना रनौत को 2021 में कौन सा पद्म पुरस्कार मिला है? सही आंसर है ऑप्शन सी, पद्म श्री। अभिनेत्री कंगना रनौत को 2021 में पद्म श्री से सम्मानित किया गया है, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, पहली बार किस कर्नाटक पहली बार कर्नाटक की किस ट्रांसजेंडर को 2021 में पद्म पुरस्कार दिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी, मजमा जोगाठी। मजमा जोगाठी को, जो कि कर्नाटक की ट्रांसजेंडर है, इनको 2021 में पद्म पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। और फ्रेंड्स इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान रानी रामपाल को कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, इनको भी पद्मश्री मिला है। Next question, director Karan Johar को कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया है? सही आंसर है option C, Padma Shri. Next question, भारतीय पैरा एथलीट के वाई वेंकटेश को कौन सा पद्म पुरस्कार मिला है? सही आंसर है option C, Padma Shri. Next question, Mangalore के अड़सठ वर्षीय फल विक्रेता हरेकाला हजबा को 2021 में कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया है? सही आंसर है option C, Padma Shri. Next question, पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा लावारिस लाशों के अंतिम संस्कार करने वाले मोहम्मद शरीफ को कौन सा पद्म पुरस्कार मिला है? सही आंसर है option C, Padma Shri.
नेक्स्ट क्वेश्चन, 2021 में कितनी महिलाओं को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी 29 महिलाओं को। अब फ्रेंड्स हम भारत रत्न से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे थे, क्योंकि फ्रेंड्स जो भारत रत्न है ये हमारे देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। और फ्रेंड्स पद्म पुरस्कार से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे वो मैंने आपको ऊपर करवा दिए हैं, ठीक है। अब हम भारत रत्न से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि भारत रत्न पुरस्कार किस वर्ष से दिया जाने लगा? सही आंसर है ऑप्शन बी 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन से। अगला क्वेश्चन, सबसे पहले भारत रत्न पुरस्कार से किनको सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त तीनों, चंद्रशेखर वेंकटरमन, चक्रवर्ती राजगोपालचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इन तीन को फ्रेंड्स भारत रत्न पुरस्कार मिला है सबसे पहले। अगला क्वेश्चन, भारत रत्न सबसे पहले किसके द्वारा प्रदान किया गया? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद द्वारा। अगला क्वेश्चन, भारत रत्न पुरस्कार का आकार कैसा होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी पीपल के पत्ते की तरह। अगला क्वेश्चन, भारत रत्न पुरस्कार में कितने रुपए की राशि दी जाती है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत रत्न पाने वाले सबसे युवा शख्स कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए सचिन तेंदुलकर। अगला क्वेश्चन है हमारा, खेल जगत में भारत रत्न पाने वाले सबसे पहले शख्स कौन है? सही आंसर है option B Sachin Tendulkar. Next question, एक वर्ष में अधिकतम कितने लोगों को भारत रत्न दिया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन सी तीन लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत रत्न किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति के द्वारा भारत रत्न प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत रत्न पुरस्कार किस रंग के फीते में पहनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन ए सफ़ेद रंग के फीते में। अगला क्वेश्चन, भारत रत्न अब तक कितने गैर नागरिकों को दिया जा चुका है? सही आंसर है ऑप्शन बी दो। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत रत्न किन दो गैर नागरिकों को दिया जा चुका है? सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, खान अब्दुल गफार खान और नेल्सन मंडेला। मंडेला इन दो को, इन ये दो गैर नागरिक हैं जिनको भारत रत्न मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत रत्न से सम्मानित पहली भारतीय महिला कौन थी? सही आंसर है option B Indira Gandhi. Next question, पहली बार मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार किसे दिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी लाल बहादुर शास्त्री को।
Next question, Bharat Ratna पाने वाले प्रथम गैर नागरिक कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन बी खान अब्दुल गफ्फार खान। आखिरी क्वेश्चन है इस वीडियो का, भारत रत्न पाने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन सी जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू जो हैं ये भारत रत्न पाने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स ये मैंने आपको 40 क्वेश्चन करवाए पद्म पुरस्कार और भारत रत्न से रिलेटेड। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। फ्रेंड्स आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये भी है कि जल्दी ना हमारी बुक लॉन्च होने वाली है जीके की और साइंस की। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की फ्रेंड तैयारी कर रहे हो, हमारी जो बुक होगी जीके की और साइंस की आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। फ्रेंड जल्दी इस बुक को मैं लॉन्च करवा दूंगा। और आप जो हमारा करंट अफेयर का चैनल है जिसका नाम है Current Affairs बाय रवि और ट्रेंडिंग जीके बाय रवि, इन दोनों चैनल को फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.